यजदा में हिंदूस्तान मोटर की में हिंदूस्थाय वाला है ने игр केsoid नहीं के साथ लाइन बहते हैंエंध्यक है देगा जी हाँ दोस्तों हिंडुस्तान मोटर की एक आइकॉनिक कारों में से एक रह चुकी है इसने बारत में 1958 से लेके 2014 तक इंडियर मार्गीट में राच करा है उसके बाद 2014 के बाद यह गाड़ी डिसकंटिनु कर दी गई ती इंडुस्तान मोटर के द्वारा यानिक यह गाड़ी 56 साल इंडियर मार्गीट में रह चुकी है दोस्तों और हाली में फ्रेंच की एक कंपनी पीएसी ग्रूप ने इ है में में प्रेंच को खरेद लिए और दोस्तों यह whip करीब अस्त इंड़ियर में मील करने में बासर नवाली जो की आपको बहुत ही नएप्रिचर आप्ट यह जा सकती है話 pris ticket ही एक Всबोरा फीवyorsun सारे नये safety features मिलने वाले हैं तो बिए टाइमने हैं दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना सब्सक्राइब के साथ बैख दा लेकिन भी दबातना उफर किये जाएगी इसके एक्स्टिर्ण में आपको हिंदुस्तान मोटर की बैजिंग के साथ नए फ्रेंड गिर्ल नए प्रोजेक्टर हैड लैंप नए डियारेल्स नए फोग लैंप वर्वें विट टन इंडिकेटर्स फ्रेंट एंडियर स्कुफ प्लेट्स और सिक्षि इसके बात करें तो इसमें आपकोने इंडिया सेफिंगा जो की 1.5 लीटर मूण पेटरम विट्रेंड जो की 140 बहट उट्रेंट नए इंडियारी ऑपशंन कोर्ण दिभि द Lösung मिलेगा हैं जोकी 110 बहट निया सCal mist वारेंग ट्रैयर की अथो 1150 प्लियार इंडियर आपको तो नई एंबेज़र में आपको modern और premium interior मिलेगा पुरानी एंबेज़र के बज़ए इसमें आपको soft touch dashboard के साथ ए बहुत शानदार interior मिलेगा जो की touchscreen system के साथ आएगा इसमें आपको 8 से लेके 10 इंची तक का touchscreen system मिलेगा जो की Android आपल कार पर दोनों सपोर्ट कर रहे दोस्तों इस आपका interior पुरानी वाली एंबेज़र के बजाए बहुत ज्यादा शानदार और आप मार्केट लाएगा इसकी interior में आपको kilton telescopic steering with mounted buttons, cooled glove box, wireless charging, multi information display, ambient lighting, 5% seating arrangement, large boot space, rear seats with AC events, rear seat with headrest, six speaker premium audio system, keyless entry, push touch stop button, rear camera जैसे शानदर feature नई एंबेज़र के interior में आपको देखने को मिलेंगे अगर हम नई एंबेज़र के safety की बात करें हैं तो इस गाड़ी में safety की भी कोई कमी नहीं है इसमें आपको high strength steel body, all airbags, entry lock braking system, electronic brake distribution, reverse and front parking sensor with camera, hill hold assist, hill down assist, multi angle with reverse parking camera, cruise control, corner stability control, electronic stability control, all this brake जैसे शानदर safety की feature बारत में आने वाली नई एंबेज़र में आपको मिलने वाले हैं अगर हम कीमत की बात करें तो दोस्तों नई एंबेज़र की कीमत आर्ट लाग में शुरू होकर अगर हम इसकी launching date की बात करें तो यह गाड़ी आपको दोस्तों 2021 की end तक या फिर 2022 की शुरुवात तक इंडिया में लाउंच होती है दिखाई देने एक दोस्तों अगर वीडियो चले हो तो प्लीज लाइक करना शेयर करना ताकि ज्यादे ज्यादा लोग को पता चले आने इस अब जब बैड़नगे पारे में जो सब्सक्राइब कर लेना सब्सक्राइब के सही सब्सक्राइब नहीं करना तो आएक फोलो पर लेन डिस्किप्शन में लिक देंगा एसा छी मिलते हैं कि और नहीं विडियो में तब तक कि लिए गुडबाए दोस्तों